जैसा कि दोस्तों भाग्य लक्ष्मी की कहानी में आपको बता दें कि किरण और मलिश्का आपस में बात करते हुए नजर आने वाले हैं, जहां मलिश्का ने ये सारा किया धरा किया, रिपीट, जहां मलिश्का ने ये सब किया है इस बारे में पता चलेगा दादी को। कल आपको बता दें कि घर में कोई भी नहीं है जो लक्ष्मी के साथ है, लेकिन लक्ष्मी के साथ हमदर्दी पूरी दादी की है। जहां दादी लक्ष्मी को बात करने के लिए बुलाएगी, लक्ष्मी से बात करेगी तभी लक्ष्मी की साइड लेगी तो नीलम को आ जाएगा गुस्सा और नीलम कहने लग जाएगी कि आप उसी इंसान की माँ है ना जो सांसें ले रहा है, जो कोमा में है, जो तड़प रहा है, क्योंकि आप उसका साथ दे रही है जिसकी वजह से हालत हुई है मेरे पति की, आपके बेटे की, और आपको पता है कि ये सब इसी लड़की ने किया है। जहाँ दादी कुछ कह भी नहीं पाएगी और वहीं जब मलिश्का और किरण आपस में बात करेंगे तो इन दोनों की बातें सुन लेगी दादी, पर मलिश्का को फर्क नहीं पड़ेगा। मलिश्का कहेगी कि क्या है आपके पास सबूत, बल्कि मलिश्का बेशर्मों की तरह अपना गुनाह कबूल भी करेगी, लेकिन दादी सा कुछ नहीं कर पाएगी क्योंकि दादी के पास सबूत नहीं होगा और लक्ष्मी के खिलाफ तो सबके मन में वैसे ही खटास भरी हुई है। अगर कोई सच भी कहेगा फिर भी यही लगेगा कि दादी दे रही है लक्ष्मी का साथ, यानी कि चाहकर भी दादी लक्ष्मी का साथ नहीं दे पाएगी। कल आगे की अपडेट जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल।